आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज Marigold की बात करेंगे, गेंदे के फूल की। Tagetes erecta asteraceae का ये प्लांट है, इसकी उपयोग हम जानेंगे। मित्रों, ये एक इंसेक्टिसाइड प्लांट है, इंसेक्ट को भगाने वाला, और organic cultivation करते समय ये विशेष हेल्प करता है हमारी इंसेक्ट के रिपेल करने के लिए, और हमारी जो कमर्शियल क्रॉप होती है उसको इंसेक्ट के अटैक से बचाता है। अब हम जानेंगे किस प्रकार से हमारे स्वास्थ्य के संवर्धन के लिए इसको हम उपयोग में ला सकते हैं। साथियों, इसके फ्लावर्स का उपयोग आप इन्फ्यूज़न बनाकर अपने स्वास्थ्य के संरक्षण के लिए उपयोग में ला सकते हैं। इन्फ्यूज़न किस प्रकार से बनाएंगे, आप 200 मिलीलीटर गर्म पानी कर लीजिए और उसके अंदर 30 ग्राम इसकी पेटल्स इकट्ठी करके डाल दीजिए। गर्म पानी में जब आप डालते हैं तो इससे एसेंशियल ऑयल और flavonoids, polyphenolic compound extract out होके आपके पानी में चले जाते हैं और बाद में जब आप उसको छान के इस्तेमाल करते हैं तो वो शरीर के टॉक्सिन्स को रिमूव करने का कार्य करता है, liver डिटॉक्सिफिकेशन का कार्य करता है, ब्लड को प्यूरिफाई करने का कार्य करता है। विशेष गुणकारी ये होता है। आप क्या कर सकते हैं, उस 200 मिलीलीटर जल को दिन में पूरा एक दिन के अंदर सेवन कर सकते हैं। धीरे धीरे आप देखेंगे कि 3 से 4 दिन के अंदर liver डिटॉक्स हो जाता है और इसका क्योंकि एरोमेटिक एसेंशियल ऑयल होता है, हमें इसका टेस्ट भी अच्छा लगता है और हम सहजता से ले भी पाते हैं। साथियों, अगर स्किन के ऊपर कुछ प्रॉब्लम्स हो गई हो, स्किन इन्फेक्शन हो गया हो, तो आप इन्हीं पत्रों का पेस्ट बनाकर स्किन के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। स्किन के रिंकल्स को दूर करने की क्षमता, डेड स्किन को रिमूव करने की क्षमता और antiaging एक्टिविटी के लिए आप इसके पत्र का पेस्ट बनाकर लगा दीजिए और बाद में लूकवार्म वाटर से आधे घंटे बाद वॉश कर दीजिए, स्किन का प्रोटेक्शन करता है। साथियों, इन्फ्यूज़न का इस्तेमाल आप पेट के कीड़ों से निराकरण के लिए भी कर सकते हैं और अगर शरीर में कहीं भी पेन हो गया हो, inflammation हो गई हो, तो आप इसके फूल का ऑयल, इसके फूल से निकलने वाले एरोमेटिक ऑयल को आप लगा दीजिए। विभिन्न प्रकार के inflammation और दर्द, आर्थराइटिस का पेन हो, वहाँ भी इसका ऑयल चमत्कारी प्रभाव देता है और दर्द को ठीक करता है। इसकी पत्र के अंदर बुखार को ठीक करने की क्षमता होती है, साथ ही साथ एनाल्जेसिक का कार्य भी करता है। मित्रों, इसकी जो समस्त प्लांट है इसको आप पाउडर बना के रख सकते हैं, समय-समय पे आप इसका उपयोग कर सकते हैं। इसके अंदर ब्लड थिनर कैपेसिटी भी होती है, खून को पतला करने की क्षमता भी इसके अंदर होती है। आप 3 से 4 ग्राम सूखे प्लांट का पाउडर यूज़ करते हैं तो ब्लड थिनिंग का भी कार्य करता है। मित्रों, इसके ऑयल से नोसिसेप्टिव, एंटी नोसिसेप्टिव कंपाउंड भी एक्सट्रैक्ट आउट किए जाते हैं, जो पेन के सेंस को ख़त्म करते हैं और हमें पेन नहीं होता है, inflammation को दूर करते हैं। Psoriasis का अगर पेशेंट है तो इसके ऑयल को हमें लगाना चाहिए, होने वाली ईचिंग दूर हो जाती है और रेडनेस भी आसानी से ठीक हो जाती है। इसका ऑयल काफ़ी मात्रा में औषधीय गुणों के लिए यूज़ किया जा रहा है और कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में भी काफ़ी गुणकारी तरीके से, प्रभावकारी तरीके से इसका हम उपयोग कर रहे हैं। इसका propagation सीड के माध्यम से आप कर सकते हैं। भारतवर्ष में हर महीने इसका फ्लावरिंग सीज़न रहता है और आप इसको मित्रों 10 ग्राम इसकी पेटल्स लेकर और उसमें 4 ग्राम आप हल्दी पाउडर मिला लीजिए और उसका पेस्ट बनाकर एक्जिमा पे आप लगाते हैं तो एक्जिमा दूर हो जाती है। वुंड healing के लिए आप इसका उपयोग कर सकते हैं। नासूर अगर हो गया हो, ना भरने वाले घाव हो गए हों तो उनको भी ये पेस्ट भर देता है। पशुओं में कई बार चोट लग जाती है तो उस चोट में भरने के लिए आप इस पेस्ट को बनाकर भी लगा सकते हैं। पशुओं के घाव को भी ये भरता है। मित्रों, आप गिलहरी को देख पा रहे होंगे, क्योंकि हम अपने दर्द को बता सकते हैं, हम अपने health के लिए परामर्श ले सकते हैं, लेकिन आप छोटे-छोटे जीव जंतुओं को आप देखिए, ये अपने health के कंजर्वेशन के लिए nature के जो गिफ्ट हैं, ये फ्लावर्स हैं, इन्हीं से अपने health को ठीक रखते हैं और उन्हीं के माध्यम से अपने डाइजेस्टिव सिस्टम के डिसऑर्डर्स को ठीक करते हैं, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम को ठीक करते हैं, न्यूरोमस्कुलर प्रॉब्लम्स को ठीक करते हैं। इन सब रोगों के लिए भी जब पशु पक्षी इसका इस्तेमाल करते हैं तो हम भी अपने स्वास्थ्य के संवर्धन के लिए, न्यूरोमस्कुलर प्रॉब्लम्स के लिए, नर्वस सिस्टम के डिसऑर्डर्स के लिए, सर्कुलेटरी सिस्टम की प्रॉब्लम्स के लिए, body से टॉक्सिन्स को रिमूव करने के लिए इन्हीं फ्लावर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। इनके फ्लावर्स, फ्लावर्स से निकलने वाला ऑयल के leaves का पेस्ट सभी और इसका होल प्लांट का पाउडर सभी औषधीय गुणों के लिए हम उपयोग में ला सकते हैं। जानकारी को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हो सके तो बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहे। इन्हीं बातों के साथ आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।